वेल्कम बेक तो माई यूट्यूब चैनल आपका माई चैनल में स्वागत है हम अपने class 10 math के most important mc100 mcq कर रहे थे और हम अपने इस वीडियो से जो पहली वीडियो थी उसमें हम अपने जो question है हम 31 तक कर चुगे थे इतने हम 31 तक अपने question जो है complete कर चुगे थे वेशो तो हमने question है वे हमने 50 तक कर लिये थे पर पताने किसी कानवेस वीडियो में ऐसा हुआ कि question 50 तक जो थे question नहीं आ सके 31 तक ही आए तो वह video हमने YouTube अप्लोड कर रखी है अगर आप सबसे पहले आप उसको देखें उसके बाद आप जो आगे question है उनको देखें ठीक है तो start करते हैं question number 32 से तो अगर आप हमाएं चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूब करें और वीडियो को भी लाइक करें क्योंकि यह most important 100 MCQ है और आपको paper में इनके अंदर ही मिल इससे बाद कुछ नहीं मिलने वाला है ठीक है तो start करते हैं तो start करने पर लगए आप चैनल को subscribe और वीडियो को like जरूब कर दीजे क्योंकि आप बार में भूल जाते हैं तो question number 32 से देखिए question number 32 उसने क्या का है उसने का है उसने का है जो सम रूप तिरबुजों होते है सम र दो ऑगा अगर किनी भी दो तिर बुझों का यानि कोई बिर तो तो दो तिर्बुज है ABC और PQR तो तिर्बुज ABC अपोन तिर्बुज PQR दोनों का क्या 6 त्रफल अपोन इसके भी क्या 6 त्रफल का जो अनुपात होता है वो दोनों की भुजा के यानि कि तिरबुज ABC अपोन तिरबुज PQR दोनों के भुजा के तिरबुज भुजा और इसके भी भुजा के इसक्वेर के क्या होता है बराबर होता है यानि कि इसक्वेर के अनुपाती इसक्वेर के बराबर होता है उसने पूछा गाई दो सम्रूप तिरबुजों के शेत कर्मानुपार्थी और क्यों होता है मैंने आपको रिजन बता दिया ठीक है क्योंकि नंबर 33 क्या है most important question है हमारा ठीक है क्योंकि यह paper में कितनी बार आप पुछा जा चुका है यह question जो है गाई चार नंबर में पुछा जा चुका है और mcq में भी पुछा जा सकता है क्योंकि यह question a सही है दो चार और mcq तीनों माने के इसकी पूरे-पूरे बिचगी दुरे निकालने के लिए निकालने के लिए हमारे पास जो फोर्मॉला है होता है x2-x1 का square plus y2-y1 का square घया है अब उसे तेन और वाई Shain एकने, जो इसके बीच की दुरी हो कितनी है, टेन मात रखो है, तो फोर मौल हो रखते हैं, बीच की कितनी है को इसी हुए क्या पॉलतते हैं, तो ऐसके क्या भुलते हैं, एकस माइन, ये खैकin खाल गभर कि तो यह क। यह डूर क। ऑले कि यह और माइनस यह मानमार य तो ढेह मोद आई करना है तो हम इस अगर क। रूम हो गाए ह। तो हम खाल गया क tut देंगे दोनो तरफ का वर्ग करने पर वर्ग करने पर और गाईज यह question most important MCQ है और गाईज अगर मैं आपको बताओ कि मैं यह क्यों करा है क्योंकि आप chapter पढ़ चुके हैं आप अब MCQ कर रहे हैं और आपके paper नजदीग भी है यानि एक दो दिन बाद आपके paper है तो हम जादे deeply नहीं क क्योंकि सब चीद आपने पहरे chapter पढ़ हुए जभी आप MCQ कर सकते हैं अगर आपने अच्छी तरह के chapter पढ़ रखा है ठीक गाईज तो देखिए उसने गाई दोनों तरफ को वर्ग कर दिया तो गाईज 10 का वर्ग होगा हमारा बराबर square root 8 का square क्या होता है 64 plus में y plus में 3 इस कभी क्या होगा square और इसके पूरे का क्या square आप गाईज यह question इतना long है आप सोचोंगे कि MCQ में इतना long है अगर नहीं यह question MCQ में इसी type को question आ सकता है क्योंकि मैं इसी question में आपका 4 number और 2 number दोनों का cover कर दूँआ क्योंकि आप MCQ के साथ साथ ही 4 और 6 number के question की practice कर लेंगे और आपको पता भी नहीं लगागा क्योंकि इसी type के question paper में पूशे जाते हैं अब गाई 10 का square हो क्या होता है 100 बराबर square से square root क्या होता है इस cancel हो जाता है तो 64 plus में क्या हो गया y plus का 3 और इसका क्या square अब 10 100 बराबर में 64 plus में देखो गाई A plus B का formula आपको पता है A का square plus B 9 का square क्या camera y आपका इस number वाले सारे एक तरफ और variable सारे एक तरफ तो कितने y square plus का 6y यह तो दोनों एक साइड रख दिए और इन दोनों को पर ले गए हम बराबर में कितना 100 minus का 64 और minus का 9 तो जब इन दोनों के इसमें प्लस करेंगे तो कितने बचेंगे तो 100 में 64 गए 36 और इसमें 9 ग जी most important question है paper में कितनी बार पूछा गया है इसलिए मैंने इसको mcq की थुरूई आपको समझाने कोईश करी तो हम क्या गरें सबसे फिले factor करें आप देख आए 27 या 6 तो या इसके factor यह से करना है कि multiply करो 27 और अगर minus को तो कितना है 6 आए तो आप जानते हैं अगर मैं 9-3 कर द 9y minus का 3y और minus का 27 और बराबर में 0 इस्टार्टिंग के दो में से कुमन और लास के दो में से कुमन दोनों में से y कुमन है तो y plus का 9 और बराबर में 0 तो y plus का 9 कुमन आ गया और y minus का 3 कुमन आ गया बराबर में क्या 0 अब गाईस देखिए एक बार तो y plus 9 मैंने 0 के बराबर नेरे थो मैज 것으로 दोकście दोन ओप्षिणन डियों तो माइनस के नइंब और ठीकिन सब्सक्रते हूब तो अप्षन में देखते हैं क्या जब सकते हैं कैसे कि इस में अधार धरी होई है कि दौन ओफिर आयो इसलिए लगे हुए है क्योंकि मैंने अपनी पिछली वीडियो में इस सारे कोश्चन कवर करा दी थे पर किसी कार्ण में कुछ हो गया कि वीडियो नहीं आ सकी तो मैं दुबारा शूट कर रहा हूं क्योंकि हमने इस वीडियो का जो स्टेजी थी दो पार्ट में थी पहले में फर्स्ट में 50 और सेकेंड वाले में भी लास्ट की 50 तो अपनी इस वीडियो में जितने कोश्चन उतने करेंगे अधिकर कोश्चन नमर 34 में क्या का उसने उसने काई किसी बिंदू की एक्स अक्स से दूरी उस बिंदू का कहलाती है अब आप याद रखना है हमारा क्या होत बुझ ठीक है और जो य जो य आख होता है उसको ब änक्स लिया य नत में प्रणा के उस बिंदू का कहलाती है आप जो एक्स अक्स अक्स से कुछ भी पीज माइनस थीवे 6 की दूरी है यानि कि इसके पीच की की बीच जिरी पूछ है तो दो पूइंट है मारे पास 0 बीच की दूरी पता है यानि के बीच की दूरी का फॉर्मूला क्या होता है हमारा मैं डाइट दूरी लिख रहा हूँ गाईज दूरी का फोर्मोल होता है हमारा X2-X1 तो हम कर लेते हैं यह X1 यह Y1 यह X2 और यह Y2 गाईज आप फोर्मोले पर भी विशे ध्यान दे क्योंकि अगर आपके पेपर में फोर्मोले याद होंगे तो आप कोशन कर पाओगे अगर आपके फोर्मोले याद नहीं है तो आपको सभी चैप्टर के फोर्मोले अच्छी तरीके से रिवाइज और लर्न करके जाने है तो X2-X1 यानि कि माइनस का 3 और माइनस का 0 का माइनसольшडर पलस tuaटो मायनस तो सिक्सुच माइनस कीबाहन कितना है जीरू इसका भी स्कैर तोए दुविट देखिए कि तो होगया कि यानिके माइन माइनस फ्रीका। स्क्रीका और मैस प्लस का स्क्रीक में हम जो बहुंकर होगे कितने इतना पूमत होगा है। नहीं है तो मैं क्या प्योंतर कर कर लें ऑप principle कर है आप जानते ति हीज और को इसडान कह्ते चीज़ काम जोड़ा है तो एक बार आज दाएगा तो क्या आगे है घाएं क्या फाइव और यह थे अगल है तो हम जानते हैं पाइलए हम पॉंवें पॉंट लिक्कन प्सक्राइशनु में क्या दिया हुए इंद निकालने इनके दूरे निकालने आपको पता हैं दूरे के फोर्मला तो डिस्टेंस आंस दूरी बडाबर यह x1 यह y1 यह x2 और यह y2 दोनों point हो गया तो x2 minus x1 x2 0 minus x1 कितना है a cos theta इसका square plus y2 minus y1 का square y2 कितना है a sin theta minus 0 का square यह हो गया तो distance बराबर देखते हैं minus a cos theta अगर 0 में से कुछ भी चीर माने से दो तो वो याफता है same plus कितना हो गया a sin theta का square ठीक है इस क्या करता है भी इसको खोल लेता है square खोल लेता है d वराबर कितना हो गया square उठके अंदर जो गई इस क्या होगा a का square करेंगा तो क्या हो गया a का square और साथ में cos square theta तो cos square theta plus यहाँ भी a का square और sin square theta तो a का square और sin square theta सब्सक्राइब कर दोनों में क्या में तो हम गया किया हुआ यह को मन ले मरें कि अंदर वता यह को पिर स्क्राइब नंबर को और आपको पता है जो स्क्राइब प्लस को स्क्राइब बराबर होता है मारा वन आपको फोर्मॉला या दें तो गया इसक्वार रूट के अंदर अकर आपको पता है अगर स्क्राइब अंदर किस चीज़ का स्क्राइब नंबर बाहर आ जाता है तो यह आ गया और अजिए अंदर क्या पूछा जाच चुका है तो नेक्ट कोसिन को स्क्राइब डेखते हैं प- 4-2 और Q 8-6 तो मिलाने वाले रेख अखंड के मध्धि आपको मद्धे बिंदू निकालने के लिए formula अगर याद नहीं है तो आप याद कर लें क्योंकि paper में mostly अब की बार इस question पूशे जाएंगे क्यों guys जो पहले हमारे दो number में question होते थे अब उनके 85% mcq में आने के हैं क्योंकि आप mcq 20 number के हैं तो जादे तर कोशन mcq में ही पूशे जाएंगे तो आपको याद रखना है जो मद्धे बिंदू है मद्धे बिंदू के लिए मद्धे बिंदू के लिए तो मद्धे बिंदू के लिए जो formula है हमारा वह होता है x1 plus x2 by 2 और y1 plus y2 by 2 यो क्या होता है हमारा formula होता है किसी भी किसी भी बिंदू बीच का मद्धे बिंदू निकालने के लिए तो हमें point क्या दे रखें पहले point लिखेंगे देखो minus 4 वे 2 कितना गाइस minus 4 वे 2 दूसरा point दे रखा 8 वे 6 दूसरा point है 8 वे 6 अब यो x1 यो y1 यो x2 यो y2 कोई भी हमारा दो point आपको पता है क्या होता है तो value रख दीजे x1 की जागा कितना minus के 4 plus x2 की जागा कितना 8 और upon में 2 अब y1 की जागा कितना 2 plus y2 की जागा कितना 6 और upon में 2 दूना point हो गए तो इस time 4 upon 2 और 8 upon में 2 योई आया गाईस तो डिवाड़ करती है 2 2 जा 4 और 2 4 जा 8 क्यानकि हमारा point आया हो आया है 2 वे 4 तो देखते हैं योई हमारा option भी है देखते है option में दिया हुआ है 2 वे 4 यह हम इसको मिलाने वाली रेका खंड को yx किस अनुपात में यो क्या है अनुपात चैप्टर नंबर 7 का है और इसका आपको formula भी याद करना है क्योंकि यो भी important question है और यो भी कितनी बार question भी पूछा जा चुका है और इसका formula भी पूछा जा चुका है ठीक है तो आप अनुपात वाला जो हमारा formula है वो हैगा हमारा xy बराबर क्या होता है m1 x2 plus m2 x1 upon में m1 plus m2 और दूसरा है यह x point के लिए है y point के लिए है m1 y2 plus m2 y1 upon में m1 plus में m2 यह point होता है गाई अनुपात के लिए और यह most important है क्योंकि paper में formula भी पूछा जाता है इसका ठेक है तो उसने क्या point दे हैं आप एक बार यह देख लिजिए उसने दिया है 3 minus 4 minus 3 minus 4 और वे one way two का मिलाने वाले रेखा खंड को y x की अनुपात में भाइस करता है दो point आपको जाद रखने है एक तो अनुपात पूछा हुआ है और एक y x का है यह x x का है यह दो number में भी question question आ जाता है गाईज तो question number कौन सा हमारा 38 तो 38 question देखिए 38 question में उसने कौन कौन में point दी है यहां कितना है y तो रख दीजिए x1 y1 x2 y2 होता है क्या होता है m1 x2 की जहां कितना है 1 plus m2 multiply में x1 होता है इसकी जहां माइनस का three और upon में m1 plus में m2 यह जोता है दो सा point क्या होता है हमारा m1 y2 y2 की जहां कितना है two plus m2 y1 y1 की जहां होता है minus का four और upon में m1 plus में m2 यह जोता है गईज देखो यह वाला point तो इसके बराबर होता है और यह वाला point इसके बराबर होता है x वाला x के लिए और y वाला y के लिए आपको याद रखना है इसे question में सबसे पिल आपको zero बराबर रखनी है तो guys क्या हो multiply करी m1 plus minus minus का three m2 और upon में m1 plus में m2 बराबर में zero cross multiply m1 minus three m2 बराबर में zero क्योंकि यह zero में गया अनुपात m1 में m2 को बोलते है अब इसको पर ले जाए m1 बराबर में three m2 तो m1 ही रखा हमने इसके अपोन में आगे m2 बराबर में three upon में one तो जो अनुपात आया हो कितना आया three अनुपात one ठीक गईज अब मैं आपको बार ब question चाल नंबर में पूछे जाते हैं और दो नंबर में पूछे जाते हैं इसी दिए मने इस टाइप के question रखे कि आपके सारे cover हो जाए एक ही वीडियो में आपको और ज्यादे महनती ही ना करना पड़े अब देगाई कितना है हमारा three ratio one option में है कि यह देगाई three ratio one camera option में है त हमारा योई camera correct option है तो next question पर चलते है next question में क्या दे हुआ है next option में दिया हुए इसने x x पर वह बिंदू जो बिंदू इस से सम दुरूष्ट है और most important question है four number में कितने चार नंबर में कितनी वार question पूछा जा चुका है तो इस क्या निकाल लेंगे हम एक्स पर निकालना है जैसे आपको पता है एक्स एक्स के लिए बराबर zero तो same वही करेंगे हम x x पर वह बिंदू है जो इसको सम दुरूष्ट है आपको सम दुरूष्ट का मतलब बता दू क्या होता है जैसे कि मेरा question 39 हो गया यह दो इस पर है जैनिकर यह पी हो गया तो कोई हीद क्योंट की रखा है जैने कोंड को बिंदू एक यहां पर है जिस कि जीतनी दूरी यहां से यहां तक है थे तक हम बोलते है संदू ठीक है तब वह point पता लगाना है actually our backs और उस ने किछ दिया है extrem lab as एक्स एक्स के लिए X, X के लिए Y किसका मान निकल जाएगा X का मान निकल जाएगा तो रखते हैं यानि के दोनों पॉइंट पहले P, Q है तो P, Q के बीच की दूरी बराबर होगी किसकी QR के बीच की दूरी के ठीक है यह यह होगा तो लेखिए गाई P point कितना है मेरा 2A minus का 5 और Q point किया है मेरा X way 0 ठीक है यहां Q point किया है मेरा X way 0 और जो R point है वो कितना है minus के 2 वे 8 तो दूरी के बीच की दूरी निकार लो यहां भी बीच का formula क्या होता है guys X2 minus X1 यह X1 यह Y1 यह X2 यह Y2 यह X1 यह Y1 यह X2 यह Y2 X2 minus X1 यहां होगा X minus 2 का square plus Y2 minus Y1 0 यह minus यह minus formula का 5 का square बराबर यहां भी square root के अंदर X2 minus X1 यानिके minus 2 वे minus X का square कि यानि कि 8-0 का क्षेटर आप आप क्यासे पता लगा लगा कि अगर इसे को मान निकालना है तो इसका तो यह को मान निकालना है अब बि scribes, इसका हां अमलिक हो सकता है देर्स तो इसकार रू क्येंँन तो दोनों तरफ का वर्ग करने पर तो दोनों तरफ का वर्ग करने पर तो दोनों तरफ कर देखो गाई एक लाइन बनाने सच्छा है कि हम स्क्वेर करेंगे नीचे और दोनों से स्क्वेर रूट क्या हो जाएगा हमारा चैंसल हो जाएगा है निकि ए से स्क्वेर रूट कैंस ठीक है यह नीचे वाइस एले मरी यह कर दिया तो हमारा क्या आएगा x minus 2 का square plus 5 का square बरावर में minus该 2 और minus x का square और plus में 8 का square यही परचा आप देंगे जो हमारा होता है x invece आपको पता है a plus b और a minus b को formula हमारे क्या होता है तो जो फोर एक्स पलसमे 25 गाईज आपको फोर्मुले तो पता ही होगा अगर आपको फोर्मुले नहीं पता तो आपके बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि आप पेपर का टाइम है अब आपको एक पॉइंट खोलो कर नहीं बताया जा सकता ओली आपको इस डायेक्टली कराया जा है तो देखेंगाई अब गाई देखें यो भी माइनस यो भी माइनस और हमारे पास दो ही फोर्मुल होते हैं एक एक पलास बीको एक एक माइनस बीका तो यह सदो कोई फोर्मुले नहीं है दोनों में से क्या common है guys minus common है दोनों में से minus common ले लो और square की वज़े वो plus हो जाएगा तो 2 plus x का square प्लस 8 का square रहता है 64 अब यहां क्या हुआ x का square plus minus का 4x ठीक है और यह दोनों प्लस कर रहता है तो 29 बराबर 1 का square कितना होता है 2 का square होगा 4 plus x का square plus 2 2 जा 4 x और प्लस में 64 यह हो गया तो x square क्या करो गाई minus का 4x प्लस का 29 बराबर में हो गया x square और प्लस में 4x और दोनों प्लस कर रहता है तो 68 अब गई इस वाले को सारे को उठा को अधर ले जाए क्यों उधर ज्यादे नंबर है तो क्या हुआ x का square plus का 4 x प्लस का 68 यह पर जा के minus का x square हो गया यह पर जा के plus का 4 x हो गया और यह पर जा के minus का 29 बराबर में क्या पचे 0 minus से plus वाला क्या हुआ cancel अब 4x और 4x कितना हो गए हमारे 8x ठीक है जब इसमें समें इसको minus करेंगे तो कितना आगा गाईज plus के 39 और बराबर में 0 तो 8x को यह रखें क्योंकि x कमान फाइंड करना है यह पड़े गया minus का 39 तो x बराबर कितना हो गया minus के 39 में क्या 8 अब एक्स कमान आ गया तो जो पॉइंट है जो बिंदू है वह क्या था हमारा जो बिंदू है एक्स कमान कितना है माइस के 39 अपवन में 8 और य क्या था 0 तो यह यह हमारा correct ऑप्शन होगा इतना option में option A 35 अपवन 8 जीरो यह नहीं train अपवन 8 जीरो यह नहीं है यहां minus चुट हुआ है तो इसका जो correct ऑप्शन है GUYS क्या है यह है और यह हमारा correct option है और हमारा आंसर भी है ठीक है नेक्ट कोशन करते हैं कोशन नमबर 40 में देगा इस क्या दियो हुए है 40 उसने 40 में कहा है बिंदू इसको इसका मध्य बिंदू है यह कोशन आपके लिए होमवर्क है क्योंकि मैंने अभी मध्य बिंदू आपको बताया था जो हमारा फोल्मूला था यही है रखने है और डिवाईल करना है आउनसर ठीक है है आप यह कोशन खूद कर सकते हैं नेक्ट कोशन मुझे हमें क्या देखा एगा है उसने का यही बिंदू ऐल यह नमबर में विंदू सब्सक्रताहिक में पुझा आपको इसको नमबर में जाना है और दो नमबर में पूछा जाता है, अब सल देखी किसको बोलता है, मैं सबसे पहले आपको यह बताऊंगा, गैस देखे, question number 41 है हमारा, 41, गैस सल देखी किसको बोलता है, सल देखी, सल देखी इसको बोलता है, अगर कोई भी तीन पॉइंट, मैं मेरे पास एक लाइन है, और तीनों पॉइंट, A, B, C, तीनों पॉइंट एक ही लाइन पर है, तो इसको बोलता है, सल देखी, अब गैस को आप find कैसे करोगे, अगर आपको कोई पॉइंट दे देखी, कोशन दे दिया, क्योंकि यह question 4 नमबर वाला है, 4 नमबर वाला भी है, 1 नमबर वाला भी है, 2 होगे, इसके और इसके बीच की दूरी के प्लस के क्या होता है, बराबर, यानि कि A, C के बीच की दूरी बराबर होगी, A, B के बीच की दूरी प्लस B, C के बीच की दूरी के लिए, अगर यह आता है, 4 नमबर में, तो आप इससे निकालोगे, पहले A, C की दूरी निकालोग होता है गाई 1 अपोन 2, क्या होता है, x1, y2- y3, ठीक है, पलस में x2, y3- y1, ठीक है, फिर होता है, x3, y1- y2, और बरावर में क्या होती है, 0, यह सद्र्देखी निकालने के लिए है, अगर हमें सद्र्देखी निकालना है ठीक आप देखें पॉइंट हमें तीनों पॉइंट हमें क्या दिया हूँ इसने x वे 2 माइनस 3 में माइनस 4 और 7 में माइनस के 5 तो तीनों पॉइंट लिखने पहले दो गाइस x वे 2 ठीक है दूसरे पॉइंट क्या दिया हूँ है माइनस का 3 वे माइनस का 4 और तीसर पॉइंट दिया हुआ है 7 में माइनस का 5 अब देखें तीन पॉइंट दिया है तो यह x1 यह y1 यह x2 यह y2 और यह x3 और यह y3 अब तीनों की वैल्यू इस फॉर्मूले में रख दीजिए क्या फॉर्मूला वे 1 अपॉन 2 x1 की जागा कितना x y2 की जागा कितना माइनस का 4 माइनस और y3 की जागा माइनस का 5 माइनस माइनस प्लस 5 ठीक है पलस अब x2 की जागा कितना है माइनस का 3 ठीक है y3 माइनस य1 y3 कितना है माइनस का 5 और y1 कितना है माइनस का y1 है हमारा 2 ठीक है सब्सक्राइब करता है यहां पर सॉल गरते हैं इसको清al पर ओंगरते हैं उनली सब suggestion तो उनली क्या आएगा अब दूसरे वाले में देखिए माइनस का 3 है और यह कितना होगा माइनस के 7 के मानस के 3 में तो प्लस के 21 यानि के प्लस का 21 आव देखिए प्लस का यह जो कितना होगा लुआ कितनों है सैवन सीजर के तो फोट्टी तू पालस के फोट्टी टू और बराबर में क्या जीरो और यहां भी क्या था बराबर में जीरो ठीक है कि योई ता गईज अब इसको सॉल्व कर लीजिए जी कितना होगा हमारा कि वन अपॉन टू है कि आपको पता है अगर बराबर में हमारे जीरो होती है तो अगर बराबर में जीरो हो तो क्या हो जाता है मैं वन अपॉन टू यह बराबर जीरो है तो यह तो जीरो में चला जाएगा क्या बचा एक्स और दोनों प्लस कर दीजिए इतने कितना वन और टू थी और 63 बराबर में जीरो तो एक देखते हैं उसने क्या दिया हुए कि यदि 10A बराबर रूट 3 और 10B बराबर वन अपन रूट 3 तो 10 A पलस B का मान ग्याद कीजिए अब आज देखिए यह question most important है क्योंकि पिछली बार भी एसा question चार number में था और चार line का यह question नहीं है ठीक है तो आज देखिए question number 42 में क्या दिया हुआ इसने उसने कहा है 10 a बराबर root 3 ठीक है और 10 b बराबर क्या है 1 upon में root 3 तो किस कमान find करना है 10 a plus b कमान हमें क्या करना है find करना है अब आज सबसे पहले हम इसको उठाएंगे 10 a बराबर में हो गया root 3 अब आज देखिए मुझे a plus b कमान चाहिए तो यहारे 10 रटाना पड़ागा अब हम यह देखेंगे कि क्या जो बराबर में root 3 है उसकी value 10 में होती है तो आज जैसे कि आप जानते है 10 60 की value root 3 होता है तो 10 60 10 से 10 cancel a बराबर में आगे मेरा 60 मिलेगे कमान अब मैं किसको उठाऊँगा इस वाले को 10 b बराबर अब मैं यहां भी देखुआँ कि क्या 1 upon root 3 की value 10 b में और 10 में होती है तो 10 b बराबर कितना हो गया 10 30 10 से 10 cancel तो b बराबर कितना हो गया हमारा 30 अब नेक्स देखते हैं मुझे value किसकी find करनी है मुझे find करनी है 10 a परस b की आप देखें गाईज 10 a की जहां कितना 60 और परस b की value कितनी 30 तो क्या हुआ गाईज 10 90 वह आप जानते हैं जो 10 90 है 10 90 की value क्या होती है infinite और यह हमारा क्या है answer है next question देखते हैं next question 43 43 43 43 43 में क्या दिया हुआ इसने यह 3 quote a बराबर 4 तो सेक एक अमान ग्याद करो और यह question most important है ठीक क्यूंकि इस टाइब क्वेश्चन तो आपको पेपर में 100% मिलने ही वाले हैं किनोमेटरी में से देखो उसने दिया हुआ है में 3 quote a बराबर 4 जो दिया हुआ है उसने पूछा है सेक एक मान फाइंड करो किसका मान फाइंड करना है सेक एक आपको एक पता होगा कि लाला शर्फी लाल और के के अगरवार यानिके sign course और 10 यह सब इसके अपोजिट होते है तो सेक एक बराबर क्या होता है sign course 10 quote सेक तो सेक बराबर होता है करन अपोन आधार तो आपको पहले करन अपोन आधार इनके तीनों का मान पता होना चाहिए तो सबसे पहले हम यहां से निकालेंगे quote a बराबर हो गया 4 upon में 3 अगर quote बराबर होता है आधार बटे लंब और अगर आपको सेक का मान न्काले तको पहले करन का मान पता होना चाहिए क्योंकि आधार का पता है और अगर किसी भी हमें एसे अनुपात में है अगर हमें तीन अनुपात चाहिए और हमारे पाद दो है तो कुंछी प्रम्यका यूज़ करेंगे पाइफ़ा अधार्य का यूज़ करेंगे घًडवा तक मने क्या होती है अब क्रन के स्क्वेर बराबर अधार का इस परम्यका इस यह होता है करन का स्क्राइब बराबर में कितना होगा तो करन बराबर आ जाएगा मेरा 5 क्यूंकि स्क्यार रूट दो जाएगा तो स्क्यार रूट मेरा आनसर इदैए ठीक है क्वेद9 इस आप 100% मिलने वाला है मैं गारंटी दे रहाऊ हूँ यहां सर्क की जागा sign हो सकता है 10 हो सकता है वेड़बल चेंज हो सकते हैं तो यह निकिए आपके अनुपाद चेंज हो सकते हैं थीक है नेक्स कोश्चन देखते हैं यदि 410 थीटा बराबर 3 है तो इसका मान ज्याद करो यह कोश्चन आपको मैं होम रख दे रहा हूं और यह सेम इसी कितरह है अब आप करोगे कैसे यह देखिए उसने दिया हुआ है 410 थीटा बराबर में 3 यह दिया हुआ है मान किसका फांड करन सब्सक्राइब करना करना कर सकते हैं अब करन देखिए करन नहीं पता बराबर लंब कितना है हमारा ठीक कर सकते हैं तिक है आधार कितना है हमारा Suckra mentals FORjour 16 तो करने सकेब बराबर में 25 तो करने बरावर कितना है हमारा 5 है आप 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 किना मान फायन का और कोज का तो मान निकाल siete बराबर क्विए होता है क्लम के लें क्तिने हमकर लंफ के मेलव एक ठी और करना यह मान भाइब तो साइन का मान निकालते हैं अब कोश्ट थेटा का मान निकालते हैं कोश्ट थेटा बराबर हमारा क्या होता गई जैसे आपको पता है कोश्ट थेटा होता है मारा आधार बटे कर्म यह उतता है आधार की वैल्यू कितनी है हमारी फोर और कर्म कितना पता है कोश्ट प्रिट्री में वो कह रहा है सम कॉन तिरिवूर्ट हमें पता है सम कॉन तिरिवूर्ट किसको बोलते हैं जिसमें एक कॉन 90 डिगरी को हो अब उस नाकाए ए बी बराबर 8 cm और बी बिच का जो ची है वो कितना है 30 डिगरी है तब सी से ए का उन्हान को होगा अबastic डिगर क्यं कितना होगा अब क्या करने पड़ा बाइं क्या सकूछल बाइब युद्ट को देखने के लिए दर्शक को क्या करना पड़ा मिनार की चोटिस है देखने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा सिर उठाना पड़ता है सिर नीचे जुखाना पड़ता है सिर शेथिज दिल के समानते रखना पड़ता है किसी भी परिस्तिति में नहीं सेथिज बोलता है सीधर रखना पड़ता है या निके तो इने कोई तेवगात जंद ना है तो यानिक Islands कोई फॉरत्तों के शेतरफल को अनुपात इतना है तो यानि कैसे पहले तर्वाइल का शेतरफल ठीक है और upon में दूसरे तिरी बुजी का 6 तरफल इसका अनुपात कितना दे रखा गई उसे दे रखा 4 अनुपात 1 रेशु को बोलते हैं अनुपात में लिखना तो उनकी 30 अनुपात होगा यह 6 तरफल लिख लो दोनों के भाई हमें पता है वुरत का 6 पर होता है पाई आर स्केर इसे वाले का लिख लो पाई आर स्केर ठीक है बराबर में 4 अपॉन में 1 तो पाई से पाई कैंसिल ठीक है इस होगी अब उपर बचा आर स्केर नीशे बचा आर का स्केर बराबर में 4 अपॉन में 1 दोनों का स्केर अध क्या है क्या है क्या होगा एक वरत के चतुर्थांस का शेत्वल क्या होगा अगर उसकी परीदी यह हो आप व्याइश देख चतुर्थांस को बोलते हैं कॉशन 56 उस ने कहा है एक वर्त है चतुर्थान्स जैसका चोथाई भाग है उसका होता है उसका हो üसकी परीदी क्या हो रहा हो 6 उसيا फॉर्मूल होता है theta अपोँ 360 multiplied में pi R square अब गया उसके लिए theta से यह है तो guys पूरा 60 degree 60 degree होता है और एक होता है इसका 90 degree का ठीक है theta दो मिलगे है 90 degree अब यानिके जो theta है को कितना है वो गते है 90 degree pi की वैलियू मैं पता ही है 22 बटे साथ अर निकालना, आर कहां से निकलागा, आर निकलागा, यहां से, हमें पता है, परीदी होती है, 2 π.A.R. बराबर में 22 ठीक है तो 2 पाई की वैली सब को पता है 22 अपोन में 7 और आर बराबर में 22 अब 22 से तो 20 कैंसिल यह वहाँ चला जागा इसके अपोन में जागा तो आर बराबर होगे 7 अपोन में 2 ठीक है आर मिल गया अब हमें निकालने चतुरसांस तो फोर्मुले में रख दीजिए चतुरस 60 मल्टिप्लाई पाई की जंगा 22 बटे 7 और आल की जंगा आया 7 अपोन 2 का स्क्राइब यह हो गया तो देखें गाई 9.36 यानिके 1 बटे 4 मल्टिप्लाई में 22 बटे 7 इसको लिख सकता हूं में 7 बटे 2 मल्टिप्लाई में 7 बटे 2 तो 7 से तो यह साथ कैंसिल अब देखें 12 क्या हुआ है उपर तो 22 वह नीचे कितना चार दुनिया आट दुनी 16 अब उस नमाई से क्या पूछ है चतुर्थांस का 6 त्रफल क्या होगा क्या होगा अगर उसकी परीधी इतनी हो हमें पता है परीधी होती है टू पाई आर अब क्या होगा यह वहां पर चला गया 22 से 22 कैंसिल और यह इसके अपन में आ गया चतुर्थांस का फॉर्म होता है ठीटा पॉन 307 वीडिकूर सही ठीक हैं 22 बटे साथ और 22 बटे साथ तो साथ बटे दो साथ बटे 22 हमने एक चीज़ छोड़ दी में सोचन हमने सैवन छोड़ दे ना सी ठीक हमारा सैवन भी रहना मुल्टिप्लाइब करो सैवन फॉर्टीन फॉर्ट यान कि 154 अपन में 16 तो डिवाइल कर दीजिए डिवाइल करने की बाद जो आंसर आगा कोेशन 57 देए दो वरत दों उसने दों औरो चाल में उससने दो वरत है कि एक बरत यो और एक इन दोनों ऐँ है इसकी एच सैंटीमेटर और उसकी सिक सैंटीमेटर है तहक है अब उसने काया यदि वरत की प्रिज्या क्या होगी जब दोनों वरत के प्रिज्यों के योग के बराबर हो यानि कि इन दोनों को मिलाने पर जो तीसरा वरत बंदा उसकी हमाई से पूछे है त्रिज्या क्या होगी ठीक है तो यानि कि दोनों भी परीदियों का योग बराबर होगा इसकी परीदि के योग के तो यानि कि फर्स्ट वाले परीदि कितने होती है तू पाई आर वन पलस तू पाई आर टू बराबर होगा तू पाई कैपिटल आर के उसने काए दो वरत हैं जिनकी तिरिज्जाए 8 और 6 है उस वर्त की तरिज्या क्या होगी जब दोनों वरत्तों की परीदियों के योग के बराबर हो यानि कि इन दोनों की वर्त की परीदियों को एड़ कर दिया जाए तो तीसरे वाले की परीदी क्या होगी कि और मन कितना दिया हॉआ इसम एट टु कितना दिया हॉआइस शिक्त बराबर में आर तो आर बराबर कितना जाएगा 14 cm ठीक है हमारा क्याओ Pan 비ाशन क्रेक्द तो 14 cm इस करेक्ट ऑप्षन did देखते हैं दो वरत्यों की प्रहिदियों 3 ratio 1 के अनुपात में हैं तो इनके 6 फ़लों का अनुपात होगा अब एक चीछ देखिए उसने हमें क्या कहा है दो वरत प्रहिदी का अनुपात बाई यानिके 2 वरत हैं गाई पहला वरत यानिके पहले वाले की वरत की प्रहिदी कितनी होगी 2 pi r 1 और दूसरे व का आर चाहिए हमें तो आर निकाल लेंगे तो हमें दोनों के क्या होगा 6 फ़लों का अनुपात मिल जाएगा तो पहले हम यहां से निकाल लेंगे 2 pi से 2 pi cancel r 1 बराबर 3 और r 2 बराबर में 1 दोनों मिल गए तो रख दीजी पाई r 1 का स्क्वेर अपोन में पाई r 2 का स्क्वेर pi से pi cancel r 1 कितना है 3 यानिके 3 का स्क्वेर r 1 कितना है 1 1 का स्क्वेर तो जब इसको स्क्वेर करने तो कितना जाएगा 9 अपोन में 1 अनुपात कुछ है तो यानिके 9 रेशू 1 यही कहा है solution तो 9 रेशू 1 कहा है is the correct option ठीक है question 59 देखिए वरत की सबसे बड़ी जीवा होती है अग किसे होगे जाता है centers होगे जाता है तो सबसे बड़ी जीव होती है उसको बोलते है व्यास तो correct option c ठीक है question 16 देखिए 60 में कहा है त्रिज्या आर के एक वरत के कौन ठीटा वाले त्रिज्या खंड के संगा चाप की लंबाई होगी अब गाईस देखिए दो चीज होती है 60 question म का है उसने कि त्रिज्या आर के एक वरत के कौन ठीटा वाले त्रिज्या खंड के संगा चाप की लंबाई कोई भी क्या है यह है जिसकी देखिए इसके बीच में कितना एंगल बनना है ठीटा तो चाप बोलते हैं जो इसकी परिदीव बनता है यानि कि इस चाप की होता है थीटा पॉन तीन सो साथ मल्टिप्लाइ में टू पाई आर यह फॉर्मला हमारा होता है तो देखिए गया थीटा पॉन एक कोई भी वर्थ है जिसकी जो रेडियस है वो कितनी है 14 cm है 14 cm केंद पर एक जीवा समकre탄 बोलते है इसको यादि जो प्रीदियू को जीवा बोलते है समकून बनाती है इसके लगू तरिज्य खंड का यानि कि यो जो लगू तरिज्य खंड है इसका क्या करना है छेत्रफल फाइंड करना है अगर हमें पता है जब समकून तरिफुज बनेगा तो एंगल कितना होगा 90 डिगरी तो एंगल भी मिली कि हमें क्या निकालना है तरिज त्रिज्य खंड का छेत्र रफल क्या होता है थीटा अपॉन तीन सो साथ मल्टिपलाई में पाई आर इस्ट्र तो थीटा की जहां कितना 90 अपॉन में 360 ब्राबर में 22 अपॉन में 7 और आर की जहां कितना दिया वैस ने 14 यानि यह 14 का इस्ट्र यह वह गया सॉल्फ कर 9.36 एक बटे 4 मल्टिपलाई 22 बटे 7 और 14 मल्टिपलाई में 14 तो 7 दुनी 14 और 2 दुनी 4 और 2 से 7 बार तो कितना होगा गाई 22 मल्टिपलाई में 7 और जे मिन की मल्टिपलाई करते है 154 ठीक है तो गाई क्या हो गया 154 cm2 is the correct option ठीक है आई होगा आई होगा आपकी कोशन समझ पर जिमाया होगा क्यों गया यह फोर नंबर में मोस्ट इंपोर्टेंट है पूछ लिया जाता है चार नंबर में और दो नंबर में भी अ नेक्ट कोशन देखिए नेक्ट कोशन में उसने क्या दिया हुआ है कोशन नंबर 16 जाए वह गलत दिखा गया थी कि अभी इसको करने के नहीं क्यों गलत प्रिंट हुआ है कोशन नंबर 63 देखिए एक लंब रते बेलन के आधार का छेट पल नाइन पाई है तो उसके आधा नंती बैलन के आधार का शेटफिल नots जादण करते बोलते हैं उसके ऊपर को नीचे और मैं पता है कोई भी बेलन गूल होता है तो यानिकि किससे की शेट वर्त की शेटफल नंबर ऐस एक है करो पताने कि क्या वैस्क्रार का होगा है तो अज़सरा आथार की उतना होते है सेंटिमिटर होता है उसका सोल होता है वट है पा1 आर इसक्वार का तीस में यह एक और रखने के भर रखन चीलतने होता है तो अरफ की जगण कि तू घंगा अज़ेन एक पोगते है एक विपनेया सथे विशाया या इतंव को आई बड़ो अज्क पर आई है कि किसी अरंज गोल एक थोस्के व्रद प्रस्ट को उसके च्रेट को अनुपात होगा क्या कि उसने किसी अर्ध गोल के ठोस की निक है कोई अर्ध गोला है जो ठोस है कि वकरपर्श्ट और उसके आधार के शेत फल तो यह किसकी शेफ का है वर्ष की शेफ का अनुपाद गयाद करना है तो अनुपाद गयाद करना है तो क्या होगा वाई अर्द गोले के अर्द गोले का परष्टी है छेतरफल और अपोर में क्या होगा अर्द गोले के अर्द गोले के आधार का छेतरफल यही होगा अर्द तो देखें दू दू यह रचे तो रेश्य क्या एका सब्सक्रातु हुkelnों करेक्ट By लिय् adulthood तो डेखें चीन आइफ गें ऐसे न invent तो रेशनीं डेक्वा कर्या बकम्ति क्या सब्सक्राइब क्या योई एक मित रिख्त आगा सबस्क्राव गने साइके और उसकी उसाई फुर्य गंतिव यहीं वो क्या पता है इसा वक्रफियासी होता है को प्रस्य सोडी तो टू पाई की जंगा बाइस बटे साथ और कितना है उसका साथ और एच कितना है टैन तो स्यास्तर साथ कैंसिल अब मल्टिप्लाई कर दीजिए इसके करेंगे तो कितनों जाए लगाई दो किसमें 44 और 44 सेंटी मिटर का स्क्वेर तो हैंगे जिसका क्रेक्ट्ट्ट् गाईस most important is formulae अगर आपने formulae याद करें तो आप question कर दोगे बट अगर आपने formulae याद नहीं करें तो guys question इतने easy होंगे और आप पर नहीं होंगे तो मैं आपको बोला हूँ आपको formulae जरूर याद करेंगे जाना है necessary है formulae ठीक है किसी गोले का worker प्रस्ट इतना है तो इसकी त जिज्जे ग्यात्र वाइब गोले का worker प्रस्ट अब उसने दिया हुआ है कि इसको वकर प्रस्ट जो है फोर पाई आर स्केर बराबर है यानि कि 144 पाई के तो उसने का आर कमान फाइंड करो भाई देखिए गई पाई से तो पाई के एंसिल्ट अब चार देखते हैं चारति 12 और कितने चार नम चार चिक चोबिस ठीक है यह 36 आगे आर इसके बराबर मागे 36 तो आर बराबर कितना जाएगा 6 cm ठीक है तो यानि कि आर बराबर कितना होगा इसका 6 cm यानि कि ए ओप्शन ठीक होगा question 67 देखते है 67 उसने क्या का है मैं 67 67 मैं कि किसी घंगा परते किनारा एल इकाई का हो तो उसका संपून परस्टिये शेत्रफल होगा गाईज इस question को मैं ही करता है आपको पता है जो घंग का संपून परस्टिये शेत्रफल होता है 6a square ठीक है ए इसकी जंगा L square है तो 6L square इस correct option is B ठीक है question 68 देखिए यदि शंखों की उचाई इतनी हो और उसकी इतनी हो तो इसकी त्रीज आधार की त्रीज जग्यात करो अब देगाई शंखों को चाई एच बराबर कितना दिया उसने 35 और त्रीज बोलता है निके L को वह दिया हूँ है 37 find क्या करने के लिए का है उसकी त्रीज जैनिक आर फाइंड करने के लिए का है है हमारे पास एक फोर्मुला है अगर हमें L निकालना हो तो क्या होता है L बराबर में L स्केल पर से में H के जाहन कितना 37 का स्केल स्केल ठीक है आर को तो यही रखे है इसक इदर लिए तो आर का स्केल बराबर क्या हो जाया है हमारा that is 7 KS के तर माइनस हो जागे धरा के तो आर इसके भ्राबर डिए कई एक यह होटा यह बार प्लस में एक बार माइनस में तो 37 पलस 35 और 37 मांटस में 35 तो आइक प्रस्कर दीजिए शाथ और पास बारा का दो का सब्सक्राइब एक तीन और तीन च्छे और एक साथ ठीक है और जब इसमेरे बच्छे दो और जब इसके मुल्टिप्लाइब करेंगा तो आएगा एक सोच्वालिस और हम मैं पताय जो एक शचवालिस किसकेर उस्वाहार होता है बारा सेंटि मीटर चुल वह क्या क्या होगा यूं कौना сказать आइतन फाइंड करना है यदि उसकी त्रिज्जा कितनी दिए तो लिखिब रख इतनी एक बाद 69 में उसकी त्रिज्जा कितनी दिए उसनने में 3 cm ठीक है और जो उसका उसकी उंचा ही है ह बराबर किते दिए उसने सेवन सेटी मीटर तो हमें क्या नहीं थो हमें सप्शंघ होगा नहीं का लाय चeffective आहाफल क्या चांट है तो हमें क्या होगा अ सब्सक्राइज कर ल difícilée कि प्रेसदा हो में क्यारा मोग प्रेस्च निम सब्सकूर्य Cloud संपर की जना दिया हुए है उससे थी का स्क्वेर और एच की दिया हो जंगा दिया है सैवन तो वन अपून थी 22 बटे साथ और 3 मृटिप्लाइं में 3 मृटिप्लाइं में 7 सेवन जेएं सेरी कहांचि तो गेंजना कर दें यानि के 66 सेंटीमिटर का स्क्राइल तो जो ग्डाइट ओपष्ण है वह क्या है 66 सैंटीमिटर का स्क्राइल तो क्टिअ सेवन postpu करते हैं क्या दिया हुआ है एक धातू के शंखु को समान त्रिज्जा के बेलन के आकार में बदला जाता है यदि बेलन की त्रिज्जा इतनी हो तो शंखु की मुशाय ग्यास करो तो थोड़ा गो से देखना क्योंकि यह चाल नंबर में इंपोटेंट है एक धातू क्या हो जितने भी छे नंबर के कोश्चन थे वे मैंने अपने दूसरी वीडियो में बताया दिये हैं अगर आपने वीडियो नहीं देखी तुम अपने इस वीडियो के डिस्क्रिशन में उस वीडियो का लिंक देदूँगा आप उसको जाकर सबसे पहले देखने ठीक है एक धातू के चंखु का आथन है वह बरावर होगा बड़ाबर होगा बयरण के अब टाल एक शंब खुछ चंखु का ऑड़ाई ता में एक होगा था इसने अंचाई दोनों के अलग अलग दूए है दोनों की शेंचाई नहीं मान सकता क्योंकि इसने बीदलन की उंचाई तो आई देगे पाई से तो पाई कैंसिल हो गया ठीक है रेडेस भी दोनों की बराबरी है आसार कैंसिल हो गया अब वन अपॉन टू शंक्यू उचाहिए में फाइन करनी है इसकी उचाहिए फाइफ है तो एस बराबर कितना आ गया तैन सेंटी मिटर तो क्रेक्ट ओप्शन क का इसका कुछ मिस्टेक पर दिशाद गया इस 15 अरा एक वाइव तो शोडी हमने ग्रतिक लिए यह ओता है वन अपन त्री वन अपन फॉन अपन त्री पाई आर इसको एश्च तो तो त्रीकी मुश्टीपुलाए गरा तो कित प्राइगा फिफ्टीन ठीक है तो क्राफ्ट को वीडियो को नोटिफिकर सबसे पहले मिल जाए ठीक है गाइस वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और सब्सक्राइब भी करें थैंक यू